अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, उम्मीद है कि आप सब बहुत खुशबाश होंगे, अल्लाह करे ऐसे ही हो। अच्छा मैंने आप लोगों से एक बात पूछनी थी। मेरे मियाँ की ना अभी छुट्टियाँ हुई हैं, ठीक है, एक महीना छुट्टियाँ हुई हैं, तो मैं बहुत खुश थी कि चलो घूमेंगे फिरेंगे खाएंगे पिएंगे। अब कल से एक अनोखी सूरत हाल घर में हुई है, तो आप लोग काइंडली मुझे गाइड करें, मैं क्या करूं। मैं इतनी पढ़ी लिखी नहीं हूँ, मुझे डर लगता है, अगर आपसे मशवरा ना करूँ तो मुझे डर लगता है कुछ गलत ना कर बैठूं। तो हुआ ये कि छुट्टियां शुरू हुई, कल पहला दिन था, तो मैंने सुबह ही ना अपने मियाँ से फरमाइश कर दी, मैंने कहा कि आज हलवा पूड़ी खाएं। तो वो अपना ना काम कोई कर रहे थे, तो उन्होंने तो मेरी तरफ देखा ही नहीं, ना जवाब दिया। तो दिन में मैंने कहा आज ब्रेकफास्ट में हलवा पूरी खाने का दिल चाह रहा है, तो वो तो जैसे उनको आवाज ही नहीं आई। खैर मैंने कहा पता नहीं नाराज होंगे या किसी से लड़ाई हुई होगी, तो मैंने कहा आज नहीं खाते कल खा लेंगे, आज चुप ही रहो। फिर दिन गुजर गया, थोड़ी देर के बाद मैंने उनसे कहा, थोड़ी देर नहीं काफी घंटों के बाद कहा, मैं डरी हुई थी खुद, मैंने कहा पता नहीं क्या हुआ है। फिर वो बैठे मोबाइल में बैठे हुए थे, कुछ मुस्कुरा भी रहे थे, तो मैंने कहा मूड अच्छा है, मैंने कहा चलिए आज हम शॉपिंग पे चलते हैं, ठीक है, तो शॉपिंग पे जाना है, अपने एंजॉय करेंगे, आपके लिए भी कपड़े इस दफा लेंगे। तो उन्होंने ना मोबाइल पे देखते देखते उठ के टॉयलेट चले गए। अब पता नहीं, मुझे तो समझ नहीं आ रही कि ये क्या है। तो वो टॉयलेट चले गए, मैंने कहा चलो पता नहीं नाराज है या क्या मामला है, मैंने कहा चलो चुप करे जाती हूँ। फिर क्या हुआ ना, रात आ गई, तो मेरा खाने का खाने का बहुत दिल चाह रहा था। मैंने कहा इनकी छुट्टियां भी हैं, रोजमर्रा में तो टाइम नहीं मिलता, तो इस तरह करते हैं कि खाना खाने चलते हैं। तो मैंने इनको कहा कि डिनर करने जाए बाहर, आपका दिल है तो आप ये आज आपके पसंदीदा रेस्टोरेंट चलते हैं, आज खाना खाते हैं, बाहर चलते हैं। तो वो तो उन्होंने तो जैसे सुनना ही नहीं, मेरे पास से गुजर गए। मैं तो बड़ी हैरान हूँ, पता नहीं गूंगे तो नहीं हो गए, बहरे, सॉरी गूंगे बहरे तो नहीं हो गए। उनको तो जैसे मैं बात करती हूँ जैसे उनको तो कोई आवाज ही नहीं आ रही। फिर खैर जब सुबह हम उठे, खाना शाना सब खाया, खैर मैं चुप ही रही, मैंने कहा चलो कोई नहीं, गुस्सा ठंडा थोड़ा ठंडा हो जाए अगर किसी और पे भी गुस्सा आया हुआ है। थोड़ी देर के बाद मैंने उनको अपनी आईब्रोज दिखाई, वो मेरी तरफ देख रहे थे, तो मैंने अपनी आईब्रोज दिखाई और मैंने उनसे कहा कि इशारे में कह दिया, मैंने कहा पता नहीं मेरी बात तो सुन नहीं रहे, इशारे में मैंने कहा कि थोड़े से पैसे दे दो ये आईब्रोज करने के लिए, मैंने ये गाड़ी पे जाना है बाहर टैक्सी में, तो थोड़े से पैसे दे दो। तो वो तो मेरी तरफ गौर से देख रहे थे, तो देखते रहे, ना कोई जवाब है ना कोई रिस्पांस है। मैं थोड़ी सी आगे हुई, मैंने उनकी आंखें देखी, उनके तो बंटे अजीब से लग रहे थे। मैं तो डर के पीछे हुई, मैं पीछे हुई तो वो तो एक जगह पे टिक टिक बांधे देख रहे थे, वो मुझे नहीं देख रहे थे। तो वो तो मैंने बाद में सोचा कहीं वो गूंगे बहरे और अंधे तो नहीं हो गए? अगर ऐसा हुआ तो मैं क्या करूँगी? तोड़ दो मेरी चूड़ियाँ, तोड़ दो, मैं तो विधवा हो गई। मैं सात बच्चों के साथ कैसे गुजारा करूँगी? वो तो अब तो किसी काम के नहीं रहे, वो तो मेरी, उनको आवाज़ भी नहीं आ रही, ना वो मेरी तरफ़ देख रहे, अंधे भी हो गए हैं। पैसों की जो भी बात करो, उनको कुछ आवाज़ ना आती है, ना वो देखते हैं। अब मैं अब किधर जाऊँगी अपने सात बच्चों को लेके? ये तो मेरी ज़िंदगी को क्या हो गया? अगर आपका कोई अच्छा सा हॉस्पिटल हो, पता है, अस्पताल किसी को पता है कोई अच्छा सा जिसमें गूँगे बहरों का और अंधों का इलाज होता और सस्ता भी हो तो काइंडली मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं बहुत जरूरतमंद हूँ। आप भी कहते होंगे हर वक्त रोती धोती वीडियो बना लेती है, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे मसले ही नहीं खत्म हुए। गाँव में रहते थे तो मेरी वजह से शहर में आ गया, मुझे डर लगता है मैं कोई गलती ना कर दूँ, फिर मुझे गाँव में ले जाएँगे, मुझे गाँव में नहीं जाना। बताइएगा ज़रूर।